Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम शर्ट कॉलर कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को हमने डबल फोल्ड करके रखा है। यहाँ पर ये फोल्ड साइड है, तो ये इस फैब्रिक की लंबाई है और ये चौड़ाई है। तो अभी हमें इसको फोर फोल्ड करना है। तो इस तरह से उठाकर हम इसको फोल्ड करेंगे। तो हमें इसे पूरा फोल्ड नहीं करना है, थोड़ा ही फोल्ड करना है। तो हमने इस फैब्रिक को यहाँ तक ही फोल्ड किया है और ये फोर फोल्ड हमने लिया है इलेवन इंच का। जितना आपका हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, प्लस उसमें टू इंच मार्जिन ऐड करना है। तो यहाँ पर मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus two inch margin ले लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। अभी हम लेंथ लेंगे तो यहाँ पर लेंथ मैं ले रही हूँ forty four inch ready length. उसमें हमें टू इंच मार्जिन ऐड कर लेना है फोल्डिंग के लिए। तो यहाँ पर फोर्टी सिक्स इंच पर निशान लगा लेंगे। अभी इस निशान को सीधा करेंगे। अभी इस फैब्रिक को हम यहाँ से कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कुर्ती के लिए कपड़ा निकाल लिया है। अभी यहाँ पे जो कपड़ा बचा है इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखना है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। अभी हम शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। और जहाँ पर हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हिप का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और नीचे तक हमारा स्ट्रेट ही रहेगा क्योंकि ये हमारी स्ट्रेट कट कुर्ती है। अभी आर्मोल ड्रा करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप देना है। ये बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रा कर लेना है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर कॉलर नेक बनाना है तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ ढाई inch. Small medium large size के लिए ढाई इंच लेना है। एक्सेल डबल एक्सेल साइज़ के लिए आपको थ्री इंच विड्थ ले लेनी है। अभी लेंथ लेंगे तो फ्रंट के लिए हमें तीन इंच लेना है और बैक के लिए हमें सिर्फ हाफ इंच ले लेना है। उसके बाद यहाँ से हम इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ करेंगे फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी कटिंग करेंगे, सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्म होल कट करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी यहाँ से हमारा स्लिट आएगा तो यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। अभी हम इसको सेंटर से कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट पार्ट को सेंटर से कट कर लिया है। फ्रंट पार्ट में हमें सेंटर में बटन प्लेकेट बनाना है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की विड्थ हमने लिए 9.5 इंच, जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है थर्टीन इंच। अभी यहाँ ओपन साइड में हमें तीन इंच पे मार्क करना है और यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। अभी हमें स्लीव्स को ओपन करके रखना है। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। बाद में यहाँ पर हम बटन पट्टी लगाएंगे। अभी ये हमने फ्रंट का पार्ट लिया है तो यहाँ पर हम बटन प्लेकेट बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की विड्थ है थ्री इंच। तो लेफ़्ट साइड में हमें इस स्ट्रिप को उल्टा रख लेना है और पूरा नीचे तक हमें इस स्ट्रिप को स्टिच करना है। और राइट साइड के लिए भी हमने ये स्ट्रिप ली है, इसकी विड्थ है टू इंच। इसको भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे।
तो हमने दोनों साइड में स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है। अभी ये जो थ्री इंच वाली स्ट्रिप है, इसे हम सीधी साइड में टर्न करेंगे। और सबसे पहले एक हाफ़ इंच का फोल्ड करना है हमें और उसके बाद जहाँ पर हमने स्ट्रिप को अटैच करके सिलाई लगाई है, उसी के ऊपर इसको रखते हुए स्टिच करेंगे। ये स्ट्रिप हमें वन इंच बाहर की तरफ़ रखनी है और जो दूसरी स्ट्रिप है, इसको हमें पूरा ही अंदर की तरफ़ डबल फोल्ड कर देना है और स्टिच करना है। तो हमने दोनों स्ट्रिप्स को स्टिच कर लिया है। ये हमारी स्ट्रिप वन इंच बाहर की तरफ़ है। इसके ऊपर हमें दूसरा वाला पार्ट ओवरलैप करना है। तो ये हमारा बटन प्लैकेट बन गया है। अभी हम बैक का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम कॉलर के लिए मेज़रमेंट लेंगे। तो यहाँ पर दोनों साइड में हमारा जो प्लैकेट बना है वन वन इंच का, उसको हमें छोड़ना है और उसके बाहर से हमें मेज़रमेंट लेना है। तो इस तरह से इंची टेप को घुमाते हुए हम मेज़रमेंट ले लेंगे। तो यहाँ पर नेक का मेज़रमेंट फोर्टीन इंच का आया है। अभी कॉलर के लिए ये हमने दो स्ट्रिप्स ली है और इसकी जो विड्थ है वो फोर इंच की है और इसकी जो लेंथ है वो हमने एटीन इंच की ली है। तो नेक का मेज़रमेंट हमारा फोर्टीन इंच का आया है, उससे हमें फोर इंच ज़्यादा लेना है तो इसके लिए हमने एटीन इंच स्ट्रिप की लेंथ ली है। अभी इसको फोल्ड करेंगे। अभी यहाँ से हम सेवन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएँगे। तो नेक का मेज़रमेंट हमारा फोर्टीन इंच का आया था तो उसका हमें हाफ़ लेना है सेवन इंच। तो उसमें हम हाफ़ इंच सिलाई मार्जिन ऐड करेंगे तो सेवन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे। और इसके बाहर हमें डेढ़ इंच तक मार्जिन छोड़ना है और इस निशान को हम तिरछा जोड़ेंगे। अभी यहाँ पर हम हाफ़ इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से हम राउंड शेप दे देंगे और अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से कॉलर की कटिंग कर लेनी है। अभी यहाँ पर दोनों स्ट्रिप्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ़ रखनी है।
और ये जो ऊपर वाली साइड है, इसे हमें स्टिच करना है। तो मैं आपको निशान लगा के दिखा रही हूँ कि हमें कौन सी साइड स्टिच करनी है। तो ये ऊपर की तीन साइड हमें स्टिच कर लेनी है। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी कोनों में कट लगा लेंगे और यहाँ पर भी हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे और इसको हम सीधी साइड में टर्न करेंगे। और इसके कोनों को हमें अच्छे से बाहर निकाल लेना है सुई की हेल्प से। तो हमने कॉलर को तैयार कर लिया है। अभी हम इसको कुर्ती में अटैच करेंगे। तो कुर्ती को हमने सीधा रखा है, ये सीधी साइड है। तो यहाँ पर दोनों साइड में जो हमारा वन वन इंच का निशान है, उसको छोड़ते हुए हम कॉलर को इसके ऊपर रखेंगे। इस तरह से एक साइड से हम इसको स्टिच करेंगे दूसरे साइड तक। तो इन दोनों पार्ट्स को पकड़ते हुए हम स्टिच करेंगे। तो हमने कॉलर को स्टिच कर लिया है। अब ये जो रॉ एजेस है, इसके लिए हमने ये स्ट्रिप ली है और इसकी विड्थ है थ्री इंच। तो स्ट्रिप को हम फोल्ड करेंगे और एक साइड से हम स्ट्रिप को लगाएँगे। तो स्ट्रिप को हमें हाफ़ इंच बाहर की तरफ़ इस तरह से फोल्ड करना है। ये देखिए, बाहर की तरफ़ हाफ़ इंच हमें फोल्ड करना है और स्टिच करना है। अभी हम इसको पूरा राउंड में स्टिच करेंगे। और एंड में भी एक्स्ट्रा स्ट्रिप को हमें कट करना है। हाफ़ इंच तक ही हमें स्ट्रिप रखनी है और इसको भी अंदर की तरफ़ फोल्ड करना है और स्टिच कर लेना है।
तो इस तरह से हमने स्ट्रिप को यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी हमें स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हम इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे नीचे का जो कपड़ा है उसको पकड़ते हुए अच्छे से हम इसको स्टिच करेंगे, नहीं तो पीछे की साइड में झोल आ सकता है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इसको हाथ से स्टिच करें। तो इस तरह से हमने पट्टी को फोल्ड करके स्टिच कर लिया है। अभी कॉलर को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे तो ये हमारा शर्ट कॉलर लग गया है। अभी ये हमारा ओपन ही रहेगा, बाद में हम यहाँ पर आई बटन लगा लेंगे। और नीचे की तरफ हमें थोड़ा सा स्लेट रखना है। अभी हम स्लीव्स में प्लैकेट बनाएंगे, तो इसके लिए हमने ये दो स्ट्रिप्स ली है और इसकी लेंथ है फोर इंच और इसकी जो विड्थ है वो स्लीव्स बॉटम के बराबर है। और एक स्ट्रिप हमने प्लैकेट के लिए ली है और इसकी विड्थ है थ्री इंच और इसकी लेंथ है सिक्स इंच। तो इस स्ट्रिप को हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम वी शेप में स्टिच करेंगे। तो इसको हमने स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम कट लगा लेंगे और इस स्ट्रिप को हम सीधी साइड में टर्न करेंगे। तो हमने स्ट्रिप को सीधी साइड में टर्न कर लिया है। अभी इसमें से एक स्ट्रिप को हम साइड में रखेंगे। अभी इस प्लैकेट को हमें इसके बीचों बीच स्टिच करना है। तो एकदम सेंटर में हमें इसे स्टिच करना है, तो सेंटर में हम एक निशान लगा लेंगे और प्लैकेट को इसके ऊपर रखेंगे। और ये जो दूसरी स्ट्रिप है इसको भी हम इसके ऊपर रखेंगे उल्टा। दोनों स्ट्रिप की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और उसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी इस स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे।
अभी इस पट्टी को हमें स्टिच करना है स्लीव्स में। तो प्लैकेट को ऊपर करेंगे और इस पट्टी को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी पट्टी को सीधी साइड में टर्न करेंगे। तो ये हमारा प्लैकेट यहाँ पे लग गया है। बाद में यहाँ पर हम बटन स्टिच करेंगे और सेम इसी तरह से हमने दूसरा स्लीव्स भी रेडी कर लिया है। अभी शोल्डर पे स्लीव्स को अटैच करेंगे तो स्लीव्स को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी हम इसको उल्टा करेंगे। तो हमने इसको उल्टा कर लिया है। अभी स्लीव से हिप तक हम इसकी फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पे जो हमने कट लगाया था वहीं तक हम इसकी फिटिंग करेंगे और उसके बाद दोनों साइड से हमारा स्लिट रहेगा। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए हम स्लिट बना लेंगे दोनों साइड में और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।